नमस्कार दोस्तों आपका स्वाज़ात है पुक्वांस ओफ SSC चैनल पर इस्टुएंट साज हम बात करने जा रहे हैं SSC द्वारा रिलीज एक बहुत ही इंपॉरेंट नोडिस की इस नोडिस के अंदर बताया गया है सबसे पहले कि कि result declaration कब कब हुए है पर पहले बात करते हैं CGL 2017 की तो उसका result डिकलेर हुआ है 2017 का 6 जून को और इसके बाद junior translator का result 14 जून और इसके बाद CGSL का result अभी हाल ही में 15 जून को disclose किया है SSC ने अपनी side के ऊपर इसके साथ साथ यहां पर student जो सबसे important ख़बर यह है कि जो tier 3 होने वाला है उसकी date है 7 2018 यानि की 8 जूलाई को होगा tier 3 CGL 2017 का और CGSL student CGSL के जो 49,000 student shortlist किये गए है उसके लिए जो tier 2 होना है यानि की descriptive exam वो CGSL 2017 का descriptive होने वाला है 15 July को यानि की students आपके बाद बहुत कम समय बचा है सिर्फ अगर माना जाए तो 10 दिन यहां से और 15 दिन वहां से total आपके बाद 25 डेस है जिसके अंदर आपको तयारी करनी है descriptive की तो हमारे चैनल के साथ बने रही है क्योंकि हम descriptive का आपको पूरा मडेले प्रोवाइड कराएंगे तो students आज की वीडियो हैं बस इतना ही बने रही हमारे चैनल के साथ इसके साथ है यहां पर skill test की भी बात की गई है group stenographer group grade C और grade D की जो की 20 July को इसका exam हुआ था बात करते हैं यहां पर constable GD exam की तो website के उपर published वाद इसका result 21 साथ को पब्लिश किया जाएगा और यहां पर commission की ज़रा phase 2 की बात की गई है selection पोस्ट की तो students आज की वीडियों बस इतना ही अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगे तो इसे like कर दीजिए share कर दीजिए सब्सक्राइब कर लिजिए हमारे चैनल bookworms of SSC को और students हमारे चैनल के साथ बने रही है क्योंकि सीचसल के descriptive के सारे essay और letters हमारे चैनल पर आपको मिल जाएंगे MTS के लिए हम काफी letters पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो students आज की वीडियों बस इतना ही goodbye best of luck पढ़ते रहिए और selection आपको लेना है इसी वार so goodbye